हेलो ट्रेडर्स, मैं विद्यासागर, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चलिए देखते हैं कल मार्केट कहां पे मोमेंटम कर सकता है एंड हमें कहां पर बाइंग और सेलिंग देखने को मिल सकती है। जैसा कि दोस्तों कल के दिन हमने अपने फ्री वाले टेलीग्राम चैनल में एच डी एफ सी लाइफ का 490 का पुट दिया था जो कि 3 के लेवल पर। तो जैसे ही दोस्तों मार्केट ने हमारा लेवल एक्टिवेट किया तो उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे आपको 5 तक के इजीली टारगेट्स देखने को मिले। तो अगर दोस्तों आप हमारे फ्री वाले टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन होते और आपने 2 लॉट्स भी बाय किया होता तो आपको ईजिली 4000 से 5000 का प्रॉफिट हो गया होता। तो अभी आप किस चीज़ का वेट कर रहे हैं, जल्दी से जाइए Power of Setups, ये हमारा प्रोफेशनल चैनल है तो आप जाके इसको ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों अभी हम यहाँ पे देख लेते हैं कि कल के दिन मार्केट यहाँ पे गैप अप ओपन होने वाला है या फिर मार्केट गैप डाउन ओपन होने वाला है। अगर हम अपने निफ्टी की क्लोजिंग की बात करें तो हमारे निफ्टी की क्लोजिंग जो हुई है वो 16,945 के आसपास क्लोजिंग हुई है। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि एसजीएक्स निफ्टी की जो क्लोजिंग हुई है वो 17,037 के आसपास क्लोजिंग हमें देखने को मिली है। तो इसका मतलब क्या है, हमें यहाँ हमें यहाँ पर 100 पॉइंट्स के आसपास मार्केट गैप अप ओपनिंग दिखा सकता है। लेकिन दोस्तों ये अभी का डेटा है, अगर आपको एग्जैक्टली जानना है तो उसके लिए आपको यहाँ पे मॉर्निंग का वेट करना होगा। मंडे मॉर्निंग में आपको ये डेटा यहाँ पे 7 बजे आपको चेक करना है। मान लीजिए दोस्तों वो ये डेटा यहाँ पे 17,100 के आसपास आ जाता है तो आपको हमारी इंडियन मार्केट में 150 पॉइंट के आसपास मार्केट गैप अप ओपनिंग दिखा सकता है। अगर यही डेटा दोस्तों यहाँ पे मॉर्निंग में नेगेटिव आ जाता है, मीन्स मान लीजिए 16,900 के आसपास आ जाता है, तो फिर हमारी इंडियन मार्केट में हमें यहाँ पे गैप डाउन मार्केट दिखा सकता है। तो जैसा कि दोस्तों अभी हमने यहाँ पे बैंक निफ्टी का 15 मिनट का चार्ट ओपन कर लिया है, तो आप देखेंगे मार्केट इस रेजिस्टेंस के आसपास मार्केट बार बार होल्ड कर रहा था और यहाँ से जैसे ही मार्केट ने ब्रेकआउट दिया तो आप सभी को एक अच्छी खासी अपसाइड की मोमेंटम भी देखने को मिली। आप सभी को पता है दोस्तों कि जब एक रेजिस्टेंस का लेवल यहाँ पे ब्रेकआउट हो जाता है तो वह फिर यहाँ पे सपोर्ट का काम करने लगता है और फिर मार्केट ने यहाँ पे एग्जैक्टली सपोर्ट लिया और उसके बाद दोस्तों आप सभी को यहाँ पे अपसाइड के मोमेंटम कुछ देखने को मिले। एंड दोस्तों फिर मार्केट यहाँ पे जब नीचे की तरफ आया फिर से मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट लिया, लेकिन ये ज़्यादा होल्ड नहीं कर पाया और आपको पता है थोड़ा सा ऊपर गया ये और फिर यहाँ पे आप सभी को सेलिंग देखने को मिल गई। तो आप सभी को पता है दोस्तों कि मार्केट जब यहाँ पे ब्रेकआउट हो जाता है तो उसके बाद फिर ये सपोर्ट का काम करने लगता है और जैसे ही दोस्तों वो ये सपोर्ट यहाँ पे ब्रेकडाउन होता है तो उसके बाद यह लेवल फिर रेजिस्टेंस की तरह काम करता है। तो मार्केट ने फिर यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लिया और उसके बाद दोस्तों आप सभी को यहाँ पे एक नेगेटिव क्लोजिंग हमें देखने को मिली है। और यहाँ पे जो बैंक निफ्टी ने क्लोजिंग दिया वो 39,300 के आसपास हमें एक क्लोजिंग देखने को मिली है। देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है, जिस तरह से मार्केट अभी कंटिन्यूसली आप देखेंगे तो एक 40,200 से मार्केट लगभग 39,300 तक, तो यहाँ पे आप नोटिस करेंगे तो 900 पॉइंट के आसपास मार्केट ऑलरेडी डाउन साइड की तरफ ट्रेवल कर चुका है। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पे जो बैंक निफ्टी की क्लोजिंग हुई है वो 39,300 के आसपास क्लोजिंग हुई है, जो कि एक नेगेटिव क्लोजिंग है। और आप देखेंगे तो यहाँ पे जो लास्ट टाइम बैंक निफ्टी में हमारे पास एक अच्छी बाइंग देखने को हमें मिली थी। तो दोस्तों वो जो लेवल है यहाँ पे उनतालीस हज़ार का एक राउंड लेवल है। तो यहाँ पे मार्केट देखिए दो बार ऑलरेडी एक बाइंग दिखा चुका है मार्केट। तो कहीं ना कहीं क्या है मार्केट में अभी जब ये बार बार इस लेवल के आसपास आएगा दोस्तों तो कहीं ना कहीं क्या होगा, यह लेवल भी आप सभी को वीक होते हुए दिख सकता है। तो अगर मान लीजिए दोस्तों मार्केट कल के दिन यहाँ पे उनतालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर गैप अप ओपन होता है या फिर इस लेवल के ऊपर सस्टेन होने लगता है तो आपको यहाँ पे बाइंग करने के लिए जल्दीबाजी नहीं करना है, क्योंकि जब तक कि मार्केट दोस्तों उनतालीस हज़ार यहाँ पे पाँच सौ सत्तर के लेवल को क्रॉस नहीं करता है तब तक आपको यहाँ पे कोई बाइंग की पोजीशंस को नहीं बनाना है। जैसे ही दोस्तों मार्केट इस लेवल को ब्रेकआउट करता है तो फिर आप यहाँ पे बिंदास होकर बाइंग की पोजीशंस को बना सकते हैं और आपको इसी कैंडल के आसपास का यहाँ पे एसएल लेना है, उससे ज़्यादा बड़ा आप सभी को यहाँ पे एसएल लेने की जरूरत नहीं है। और दोस्तों आप सभी को फिर यहाँ पे पहला जो टारगेट है वो उनतालीस हज़ार सात सौ तक के आपको टारगेट देखने को मिल सकते हैं। और फिर दोस्तों अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे फिर मार्केट क्या कर सकता है, आपको एक डबल पैटर्न बनाते हुए भी दिख सकता है। तो आप जैसे ही इस लेवल का ब्रेकआउट होता है तो फिर दोस्तों आप यहाँ पे फिर लॉन्ग पोजीशंस भी बना सकते हैं। अगर मान लीजिए दोस्तों मार्केट यहाँ पे गैप डाउन ओपन हो जाता है उनतालीस हज़ार दो सौ के आसपास पे, तो दोस्तों आपको पहले यहाँ पे उनतालीस हज़ार के लेवल पर वेट करना है, क्योंकि दोस्तों उनतालीस हज़ार एक राउंड लेवल है और यहाँ से मार्केट दो बार एक अच्छा खासा पुल बैक भी आप सभी को दे चुका है। तो यहाँ पे आपको वेट करना है कि मार्केट क्या दोबारा से यहाँ पे पुल बैक दे रहा है, तो आपको दोस्तों यहाँ पे देखना है। लेकिन इस पुल बैक में दोस्तों आपको फंसना नहीं है, क्योंकि देखिए मार्केट में ऑलरेडी बाइंग आई थी इस लेवल से और मार्केट इस लेवल पे दोबारा से आ रहा है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना है, क्योंकि जब तक आप यहाँ पे देखिए रिट्रेसमेंट के साथ आप बाइंग करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे आपको फिर वो कहीं ना कहीं फिर डब्ल्यू पैटर्न जरूर देखने को मिल सकता है। लेकिन दोस्तों अगर आप ऐसे ही बाइंग कर लेंगे यहाँ पे तो थोड़ा सा क्या हो सकता है मार्केट में, देखिए इस लेवल के आसपास थोड़ी सी बाइंग आ सकती है उनतालीस हज़ार सौ तक और फिर मार्केट यहाँ पे डाउन साइड की तरफ आ सकता है। तो आपको पहले यहाँ पे जब भी इस लेवल के आसपास आए तो आपको पहले ना तो बाइंग करना है ना आपको कंटिन्यूसली सेलिंग करना है, क्योंकि क्या होगा दोस्तों आपको सेलिंग कब करना है, जब मार्केट यहाँ पे क्या करता है उनतालीस हज़ार सौ के नीचे ट्रैवल करने लगता है, एटलीस्ट 15 मिनट की कैंडल यहाँ पे क्लोज करता है, देन आप उसके नीचे यहाँ पे आप सेलिंग की पोजीशंस को बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अभी हम देखते हैं यहाँ पे निफ्टी में हमें किस तरह का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो जैसा कि दोस्तों अभी हमने यहाँ पे निफ्टी का 15 मिनट का चार्ट ओपन कर लिया है। तो अगर आप देखेंगे दोस्तों तो मार्केट क्या कर रहा था, 16,800 के लेवल से आप सभी को यहाँ पे एक अच्छी खासी बाइंग देखने को मिल रही थी। बार बार मार्केट एक बार ऊपर गया, फिर नीचे की तरफ आया और फिर मार्केट ने यहाँ पे ऊपर की तरफ फिर गया और यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं तो मार्केट कहीं ना कहीं क्या है 16,800 के लेवल पे बार बार यहाँ पे आ रहा है। और यहाँ पे भी देखिए इस बार भी मार्केट ने कोशिश किया, लेकिन इस बार भी मार्केट यहाँ पे कंटिन्यूसली नीचे की तरफ आ रहा है। तो कहीं ना कहीं अगर मार्केट इस लेवल पे बार-बार घुमा फिरा के आ रहा है तो कहीं ना कहीं हमें ये साइन दिखाता है कि मार्केट अभी वीक पड़ने वाला है और इस सपोर्ट को भी यहाँ पे ब्रेकडाउन अगर करता है तो दोस्तों फिर आप सभी को यहाँ पे 16,500 तक के भी टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। क्योंकि दोस्तों आप अगर इस रेंज की बात करें तो आप इस रेंज को अगर मेजर आप वो करेंगे तो सत्रह हज़ार एक सौ पचास और दोस्तों यहाँ पे सोलह हज़ार आठ सौ। तो, तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पे हमें ढाई सौ पॉइंट की इजीली मोमेंटम डाउन साइड की तरफ भी देखने को मिल सकती है। लेकिन दोस्तों उस चीज़ को यहाँ पे हम लोग पहले कंफर्म होने देंगे, क्योंकि दोस्तों जब तक कि इसके नीचे मार्केट एटलीस्ट फिफ्टीन मिनट की कैंडल क्लोज नहीं देता है तब तक आपको यहाँ पे नेगेटिव नहीं होना है। आप मेरी इस बात को भी यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हैं। और दोस्तों देखिए, अगर मान लीजिए दोस्तों मार्केट यहाँ पे गैप अप ओपन हो जाता है सत्रह हज़ार के आसपास और सत्रह हज़ार पचास के आसपास, अगर मान लीजिए दोस्तों मार्केट यहाँ यहाँ पे सत्रह हज़ार पचास के आसपास गैप अप ओपन हो जाता है तो आपको क्या करना है, तो आप दोस्तों जब तक कि मार्केट ने ये जो स्विंग बनाया है यहाँ पे, जब तक कि मार्केट इस लेवल के ऊपर सस्टेन नहीं होता है ना सत्रह हज़ार सौ के ऊपर, तब तक आपको यहाँ पे बाइंग के लिए रेडी नहीं होना है। क्योंकि दोस्तों आप कहीं ना कहीं देख रहे हैं तो मार्केट यहाँ पे ऊपर तो जा रहा है लेकिन फिर नीचे की तरफ आ रहा है। तो आप यहाँ पे अगर श्योर शॉट यहाँ पे कॉल लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पे सत्रह हज़ार सौ के आसपास वो मार्केट जब जाएगा तो आप इसके लेवल के आसपास यहाँ पे बाइंग की पोजीशन को बना सकते हैं और आपको दोस्तों फिर यहाँ पे ईजिली सौ पॉइंट के मोमेंटम आप सभी को देखने को मिल सकती है, जो कि सत्रह हज़ार दो सौ। अगर मान लीजिए दोस्तों ग्लोबल मार्केट यहाँ पे मॉर्निंग में गैप डाउन ओपन होता है और उसके चलते हमारा एजेक्स निफ्टी भी डाउन हो जाता है, तो फिर आप सभी को यहाँ पे मार्केट गैप डाउन ओपन होते हुए भी दिख सकता है। और लेकिन दोस्तों जब तक कि मार्केट यहाँ पे सोलह हज़ार आठ सौ का लेवल होल्ड कर रहा है तब तक आपको यहाँ पे थोड़ा सा भी नेगेटिव के लिए नहीं सोचना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ से आप सभी को कहीं ना कहीं बाइंग देखने को मिल रही है। तो अगर दोस्तों मार्केट इस लेवल के आसपास होता है गैप डाउन तो आपको यहाँ पे जल्दबाजी नहीं करना है सेलिंग के लिए, क्योंकि मार्केट यहाँ पे अभी सपोर्ट ले सकता है सोलह हज़ार आठ सौ के आसपास। और दोस्तों यहाँ पे जब तक कि मार्केट इस लेवल के ऊपर रहेगा तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे नो ट्रेडिंग जोन में रहना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आप सभी को फिर मार्केट होल्ड करते हुए भी दिख सकता है। तो जब तक दोस्तों सोलह हज़ार आठ सौ के नीचे मार्केट यहाँ पे ब्रेकडाउन नहीं करता है तब तक आपको यहाँ यहाँ पे सेलिंग नहीं करना है। तो मैं आशा करता हूं दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।